किसान भाइयों, आदाब। October के महीने में किस तरह ग्राफ्टिंग की जाती है, आज हम इसके संबंध में आपको इसके ताल्लुक में एक टिप्स समझा कर, समझाते हैं किसान भाइयों। तो इसमें ये होता है कि एक तो आप जो है ये नाइफ आप ऐसा लीजिए कि जिसमें जंग ना हो बिल्कुल बढ़िया साफ़ सुथरा वाइट होना चाहिए, बस जंग ना हो। तो इस पे इसे इस तरह तना, तने को आप इस तरह से एक छोटी सी पट्टी उठाइए, इसकी जो छाल होती है जितनी मोटाई की शाख हो इतनी ही मोटाई की आप इसमें ये निशान लगाकर जो है ये छाल उखेड़िए। और उसके बाद जो यह आप यह शाख जो लें तो उसे उसे भी इसी तरह के नाइफ से तेज़ धार चाकू से आप इसको इस तरह एक साइड तराशिए और ए, एक साइड थोड़ी दो इंच होनी चाहिए, दो सवा दो इंच, और एक साइड थोड़ा सा आधा सेंटीमीटर। इस तरह से आप यह शाख जो है ये तराशी जाती है ग्राफ्टिंग के लिए किसान भाइयों। तो ये होता है माह October में ये होता है कि ठंड पड़नी भी शुरू हो जाती है। किसी किसी इलाके में ज़्यादा ठंड नहीं होती, हमारे यहाँ अधिक ठंड पड़ती है October में, चूँकि पहाड़ी इलाका है। कुछ इलाके ऐसे हैं जिसमें गर्माहट भी होता है, तो तो हमारे हमारे यहाँ ये होता है इस इस महीने में जो हम ग्राफ्टिंग करते हैं, जो छाल ग्राफ्टिंग, इसमें हम जो जो है इसमें ग्राफ्टिंग करने के बाद हम इसमें एक प्लास्टिक की थैली इसमें शाख पे लगा देंगे। इस तरह इस तरह किसान भाइयों, इस तरह से ये टेप होती है, टेप बहुत कम चिपकती है, ये स्पेशली आती है ग्राफ्टिंग के लिए, इसमें कम चिपकाहट होता है। तो इससे आप इस पर टेप लगा दें, इससे लगा दीजिए तो इससे हवा बंद हो जाएगी किसान भाइयों। तो अब इस पे हम जो है इसकी जो हमने दो शाख लगाई हैं इस पे इस पे प्लास्टिक की थैली लगा दें। इससे ये होता है कि अगर कुछ कमी रह गई, जैसे बहुत सारे किसान पानी नहीं दे पाते या किसी और वजह से अब फुर्सत में जो है ग्राफ्टिंग की है, तो अगर अब नहीं इसमें शाख निकल गई तो इसमें October में वो निकल जाती है October में नहीं निकली तो मार्च में निकल जाएगी, फरवरी के आखिर में और मार्च में किसान भाइयों। तो इससे ये बढ़िया है, ये बहुत बढ़िया तरीका है ये किसान भाइयों। तो आप भी October माह में अगर ग्राफ्टिंग करें तो ये ये लगा दीजिए आप इस पे प्लास्टिक की जो पन्नी है। Thank you किसान भाइयों, खुश रहें आप सब और आप भी इसी तरह से मेहनत करते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और लाइक भी कीजिए किसान भाइयों। बहुत बहुत धन्यवाद आपका किसान भाइयों। ये वीडियो को आप लाइक कीजिए।